स्टार्टअप इंडिया की पूरी जानकारी इस वीडियो में, और ये वीडियो दोस्तों सिर्फ आपको जानकारी नहीं देगा बल्कि आपको एक्शन लेने में भी पूरी मदद करेगा। मैं हूं सीए हेमंत और आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel Ssaral Finance। अगर आप इस चैनल पे नए हैं, मुझे पहली बार देख रहे हैं, तो इस चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करिएगा, क्योंकि मैं लेके आता हूं वीडियोज फाइनेंस के ऊपर में, इन्वेस्टमेंट के ऊपर में और टैक्स के ऊपर में, जिसमें होता है फायदा हम सभी लोगों का। स्टार्टअप इंडिया स्कीम को थोड़ा शुरुआत से जानने की कोशिश करते हैं। ये स्कीम 2016 में लॉन्च हुई थी और अपने साथ ये कई Benefits लेके आई थी, जैसे तीन साल income tax holiday, patent registration में सरकारी फीस जो जमा होती है उसमें छूट, ट्रेडमार्क रजिस्ट्रेशन में सरकारी फीस की छूट, लेबर लॉज और एनवायरमेंटल लॉज में काफी रिलैक्सेशन, और इसके अलावा कई सारे Benefits हैं। अगर मैं यहाँ पे बोलने लगूं तो पूरा दिन शायद निकल जाए, पर इतने Benefits होने के बाद भी स्टार्टअप इंडिया स्कीम ने जोड़ नहीं पकड़ा। और अगर आंकड़ों की बात करें तो 2016 से 2019 तक सिर्फ और सिर्फ 16,000 Companies ही स्टार्टअप में अपने आप को रजिस्टर करवाई हैं। स्टार्टअप इंडिया स्कीम में जो मेन बेनिफिट था वो फंड ऑफ फंड स्कीम का था, जिसमें सरकार ने एक 10,000 करोड़ रुपए का फंड सेटअप किया था और स्टार्टअप उस फंड में से अपने स्टार्टअप के लिए लोन ले सकते थे। पर 2019 तक उस 10,000 करोड़ में से सिर्फ 600 करोड़ ही यूटिलाइज हुए हैं और 9,400 करोड़ उसमें बचे हुए थे। तो फिर गलती कहाँ हुई? क्या इस स्कीम में कुछ खामियां थी? क्यों स्टार्टअप इंडिया में बहुत ज्यादा एप्लीकेशन नहीं आए, जबकि हमारा देश टैलेंट से भरा हुआ है और हर किसी का ये सपना होता है वो जीवन में कुछ अलग करे, कुछ नया करे और अपने लिए, अपने परिवार के लिए, अपने समाज के लिए कुछ अच्छा दे के जाए। तो गलतियों की अगर बात करें तो कई गलतियां हुई हैं इस स्कीम को लेके स्टार्टिंग में, जैसे कि एप्लीकेशन प्रोसेस काफी कॉम्प्लेक्स था स्टार्टिंग में, सिर्फ 10 में से 3 एप्लीकेशन अप्रूव हो रही थी और 7 रिजेक्ट हो जा रही थी। अगस्त 2019 में सरकार ने कुछ नीतियों में बदलाव किया और बजट 2020 में स्टार्टअप इंडिया स्कीम के लिए एक नई सुबह लेके आई। अब आंकड़ों की अगर बात करें तो पिछले एक साल में ये आंकड़े डबल हो गए हैं। करीब करीब आज के डेट में साढ़े चौंतीस हजार स्टार्टअप्स रिकॉग्नाइज हो चुके हैं और एप्लीकेशन रिजेक्शन रेट भी काफी कम हो गया है। कई लोगों को ये कंफ्यूजन है, वो ऐसा सोचते हैं कि उनका बिजनेस काफी छोटा है, वो स्टार्टअप इंडिया में अपने आप को रजिस्टर नहीं करवा सकते और इस स्कीम के तहत बेनिफिट भी नहीं ले सकते। पर विश्वास करिए दोस्तों, स्टार्टअप इंडिया स्कीम उन छोटे बिजनेसेस के लिए ही है, उन छोटे एक आइडिया के लिए है और वही लोग अपने आप को स्टार्टअप इंडिया में रजिस्टर करके स्टार्टअप इंडिया का पूरा फायदा उठा सकते हैं। सरकार की बात करें तो सरकार ये चाहती है 2020 के खत्म होते होते स्टार्टअप इंडिया में कम से कम 1 लाख रजिस्ट्रेशन उनको मिल जाए। और यहाँ पे मैं बताना चाहूंगा दोस्तों, हम लोगों ने पूरे भारत में कई कंपनियां रजिस्टर की हैं, नॉर्थ से साउथ, ईस्ट से वेस्ट। तो दोस्तों अगर आप स्टार्टअप हैं या आपके मन में एक आइडिया है और आप समाज में कुछ नया लेके आना चाहते हैं, कुछ नए बदलाव करना चाहते हैं, उसके लिए आप अपना स्टार्टअप रजिस्टर करना चाहते हैं और स्टार्टअप इंडिया के अंडर में जितने भी Benefits हैं उन सभी का लाभ उठाना चाहते हैं, तो आपके मन में ये सवाल हमेशा आता होगा कि क्या ये मुमकिन है, ये कैसे हो सकता है। तो फ्रेंड्स, ये बहुत ही आसान है। यहाँ पे मैं आपको स्टार्टअप इंडिया के एलिजिबिलिटी के बारे में बताना चाहता हूँ, जिसे सुनकर आप हैरान हो जाएंगे और सोचेंगे ये वाकई में बड़ा ही आसान प्रोसेस है और खास करके इसमें छोटे बिजनेस वाले ही सक्सेसफुल हो सकते हैं। स्टार्टअप इंडिया में रजिस्टर केवल एक प्राइवेट लिमिटेड कंपनी एलएलपी यानी लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप या कोई रजिस्टर्ड पार्टनरशिप या ओपीसी वन पर्सन कंपनी ही अपने आप को स्टार्टअप इंडिया में रजिस्टर करा सकते हैं। ये सभी कंपनियां 10 साल से ज्यादा पुरानी नहीं होनी चाहिए, यानी इनका इनकॉर्पोरेशन डेट 10 साल से ज्यादा पुराना नहीं होना चाहिए और इन कंपनियों का टर्नओवर बीते कोई भी साल में 100 करोड़ से ज्यादा नहीं होना चाहिए। सरकार यहाँ पे सिर्फ छोटे बिजनेसमैन को ही सपोर्ट करने की कोशिश कर रही है। जो बड़े बिजनेसमैन है जिनकी टर्नओवर 100 करोड़ से ज्यादा है वो स्टार्टअप इंडिया में अपने आप को रजिस्टर ही नहीं करा सकते। और स्टार्टअप इंडिया का मेन पर्पस यह है कि या तो आप कोई नया प्रोडक्ट या सर्विस लॉन्च करना चाहते हैं या कोई एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट या सर्विस को आप इंप्रूव करके समाज में लेके आना चाहते हैं। और अगर आपके बिजनेस में ये दोनों नहीं है तो आपका बिजनेस इस टाइप का होना चाहिए कि आप कभी भी उसको इतना बड़ा कर सकें, या तो कंट्री के लिए बहुत ज्यादा वेल्थ क्रिएट हो या फिर आपका बिजनेस बहुत ज्यादा एम्प्लॉयमेंट जनरेट करने में देश के लिए सक्षम हो। यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ एक बात ध्यान देने की है कि आप कोई एग्जिस्टिंग बिजनेस को रिकंस्ट्रक्ट करके, स्प्लिट करके स्टार्टअप इंडिया में रजिस्टर नहीं कर सकते। बाकी सारे कंडीशंस अगर आप फुलफिल करते हो तो आप अपने बिजनेस को स्टार्टअप इंडिया में बड़ी आसानी से रजिस्टर कर सकते। अब स्टार्टअप इंडिया में कुछ Benefits की अगर बात करें तो स्टार्टअप इंडिया में रजिस्टर कराने के बाद में आप अप्लाई करके अपने बिजनेस को 3 साल के लिए टैक्स फ्री करा सकते हैं। अगर आप कोई अपने बिजनेस से रिलेटेड पेटेंट अप्लाई करना चाहते हैं तो पेटेंट की फीस में आपको 80% की छूट मिलेगी। अगर आप ट्रेडमार्क रजिस्टर कराना चाहते हैं तो ट्रेडमार्क में 50% एप्लीकेशन फीस की छूट मिलेगी आपको। प्लस स्टार्टअप इंडिया में रजिस्टर करने के बाद में अगर आप कोई सरकारी टेंडर में पार्ट लेते हैं तो टेंडर में पार्ट लेने के लिए जो अर्नेस्ट मनी डिपॉजिट कराते हैं यानी टेंडर फीस जो होती है, टेंडर फीस भी आपको देने की जरूरत नहीं पड़ेगी। इसके अलावा आपके बिजनेस को 3 साल तक कोई भी लेबर लॉ इंस्पेक्टर या एनवायरमेंट कंट्रोल इंस्पेक्टर आके आपका इंस्पेक्शन नहीं कर सकता है। आप पूरे तरीके से सेल्फ सर्टिफाई करके ये बता सकते हैं कि आप इन सरकारी पॉलिसीज को नियम अनुसार फॉलो कर रहे हैं। तो फ्रेंड्स, ये एक छोटी सी जानकारी थी स्टार्टअप इंडिया के बारे में। और अगर आप अपने बिजनेस को स्टार्टअप इंडिया में रजिस्टर कराना चाहते हो तो मैंने डिस्क्रिप्शन में एक फॉर्म दिया हुआ है, आप उस फॉर्म को फिल कर दीजिए, हमारी टीम आपको कॉन्टैक्ट कर लेगी और आपकी पूरी मदद करेगी स्टार्टअप इंडिया में आपके बिजनेस को रजिस्टर कराने के लिए।
फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करिएगा। चैनल पे नए हैं, मुझे पहली बार देख रहे हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करिएगा, क्योंकि मैं लेके आता हूँ वीडियोस टैक्स के ऊपर में, इन्वेस्टमेंट के ऊपर में और फाइनेंस के ऊपर में, जिसमें होता है फायदा हम सभी लोगों का।